So welcome back everyone, और आज हम बात करने वाले हैं manners के ऊपर, gracefully manners, habit, good habits के ऊपर, जिससे सामने वाले को एक Feeling आएगी कि आपकी जो परवरिश हुई है, आपका जो संस्कार है, जो आदतें हैं, वो बाकी लोगों से बिल्कुल अलग है और इससे आप बिल्कुल अलग दिखोगे, Impressive दिखोगे, Royal and classy दिखोगे। और Royal and classy दिखने के लिए आपके manners और हैबिट भी Royal and classy होनी चाहिए। अभी तक आप कैसे रहते थे, कैसे लोगों से बात करते थे, किस तरीके के आपकी manners थे, किस तरीके आपकी आदतें थे, जो भी था अच्छा था, मैं मान के चलता हूं कि बहुत अच्छा होगा, बट आज से वो और बेहतर होने वाली है। तो बने रहिए वीडियो का End तक। तो सबसे पहली पॉइंट है, सबसे पहली टिप है always be on time. ये बहुत छोटी सी चीज़ है कि always be on time. आप बचपन से सुनते आ रहे हो कि पंचुअल बन जाओ, पंचुअल बन जाओ, बट लोग पंचुअल होते नहीं हैं, लोग टाइम पर होते ही नहीं है और लोगों को वेट करना पसंद नहीं, खासकर लड़कियों को। अगर आप किसी को वेट कराते हो, सपोज करो आपको किसी ने बुलाया है और आप टाइम पे नहीं जाते हो, तो आप अपना वहाँ इंप्रेशन लूज करते हो। तो इसीलिए मैं आपको एक और टिप दे रहा हूं कि बिफोर the time, आप टाइम से पहले पहुंचो, टाइम से पहले रहो। अगर आपको किसी जगह पांच बजे पहुंचना है तो आप साढ़े चार बजे पहुंच जाओ। बिफोर the time, आप टाइम से पहले रहो। लोग लेट आते हैं और फिर बहाना मारने लगते हैं कि ट्रैफिक बहुत था तो इस वजह से लेट हो गया, और फिर बाद में सॉरी बोलना पड़ता है। और कुछ लोग तो सॉरी भी नहीं बोलते हैं, एक तो ऊपर से लेट भी आते हैं, ऊपर से सॉरी भी नहीं बोलते हैं, और फिर तभी सामने वाला इंसान को फील होता है कि मेरा टाइम का कोई वैल्यू ही नहीं है, इसी के टाइम का इंपॉर्टेंट है, वैल्यू है। तो इसीलिए आप टाइम से दस मिनट पंद्रह मिनट पहले पहुंचो, बिफोर the time, आप टाइम से पहले रहो। लोगों को लगेगा वाह, दिखेगा कि आप टाइम से पहले रहते हो। ये आपकी आदतें हैं, ये आपकी manners हैं। बोलने में तो बहुत छोटी लगती है कि always be on time, before the time, but आप इसे इंप्लीमेंट कीजिए, क्योंकि आपको भी बहुत बड़ी ज़िंदगी जीनी है और ये छोटी छोटी आदतें आपको लोगों से हटकर दिखाएंगी। आप हमेशा टाइम से पहले रहो, बिफोर the time, okay. अब दूसरी tip, second point, say please and thank you more. अब अभी तक किसी ने कुछ फेवर किया, आपने किसी को बोला कि पानी बोतल पास कर दीजिए और उसने पास कर दी, और पास करने के बाद आपने thank you नहीं बोला। अब सामने वाले ने आपको बोला कि ये पास कर दीजिए और आपने पास कर दिया और उसने बोला thank you. Thank you बोलना एक अच्छा मैनर है। It is a not a just word, ये सिर्फ एक शब्द नहीं है, ये एक फीलिंग है। Thank you is the feeling. ये ये एक शब्द नहीं है, ये एक फीलिंग है जो ट्रांसफर होती है। जब आप किसी को thank you बोलते हो ना, तो दिखता है कि आपके manners अलग हैं। और उससे पहले आपको किसी से कुछ फेवर चाहते हो तो सबसे पहले आप please बोलना शुरू करो। जब आप please बोलते हो सामने वाले को तो एक्चुअली आप उसको रिक्वेस्ट भी कर रहे हो, क्या आप मेरे लिए please ये कर सकते हैं। जब आपने please लगा दिया, अभी तक मुझे नहीं पता कि आपने कितना thank you और कितना please का यूज किया, बट आपको आज से ये चीजें अपनी जिंदगी में अमल करनी है, ये दो चीजों को अमल करनी है। Third tip, always carry a gift. आप जब भी कहीं पर जाओ, कहीं पर आपको बुलाया जाए, किसी के घर में कोई फंक्शन है, कोई शादी है, always carry a gift.
आपका किसी के साथ एक अच्छा रिलेशन बनने वाला है, always carry a gift. Gift की जगह में चॉकलेट भी हो सकता है। लोगों को गिफ्ट बचपन से पसंद है, आपको भी गिफ्ट लेना बचपन से पसंद है और ये बड़े होकर भी आदतें नहीं जाती है। आप किसी से मिलने जा रहे हो, कैरी ए गिफ्ट। अब इसका मतलब ये नहीं कि आप इंटरव्यू में जा रहे हो एक बड़ा सा गिफ्ट लेके जाओ। किसी ने आपको बुलाया है, खाने पे बुलाया है, कहीं पे बुलाया, ऑलवेज कैरी करो कुछ कुछ गिफ्ट कैरी करो। अब वहां पे जाके अब ये मत दिखाओ कि मैं तेरे लिए ये गिफ्ट लाया, जस्ट गया, तेरे लिए अच्छा लगा मैंने ले लिया, ये आपके लिए है। It is a good manner. Okay. Fourth tip, be kind and helping people. आप लोगों के लिए देखो कि आप क्या कर सकते हो, कोई हेल्प कर सकते हो जरूर करो। Always do for others. ये एक बहुत बड़ी क्वालिटी है, अगर आपने ये डेवलप कर ली तो मैं आपको बता नहीं सकता कि आपको कितनी खुशी मिलेंगी अगर आप किसी को हेल्प करोगे, उसकी तरफ से आपको ब्लेसिंग मिलेंगी तो। बट ध्यान रहे, आप किसी का हेल्प कर रहे हो तो सामने वाले से कोई एक्सपेक्ट मत रखना कि हम हेल्प कर रहे हैं सामने वाला भी करेगा, विदाउट एनी एक्सपेक्ट। और आप लोगों को हेल्प कैसे कर सकते हो वो भी सही तरीके से, तो इसके रिगार्डिंग मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, जो आई बटन में पॉपअप हो रहा है आप वहां से देख सकते हो, और उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से भी देख सकते हो। तो आप देखो लोगों के लिए आप क्या कर सकते हो, क्या हेल्प कर सकते हो, आप जरूर करो। Okay, next and final point, ये चीजें ध्यान रखना जिंदगी में कि कभी कभी हम क्या करते हैं, हम एक अटेंशन लेने के लिए कुछ ऐसा कर जाते हैं जो scandalous होता है। Scandalous से मेरा मतलब है कि कुछ ऐसा जो सामने वाले को लगता है कि ये क्या कर दिया आपने, कुछ बुरा कर दिया आपने। मतलब कुछ लोग अपना एक अटेंशन लेने के लिए बहुत ज्यादा शराब पी लेते हैं, ज्यादा हवा हवाई बातें करते हैं, कुछ ऐसा करने लग जाते हैं कि उसे लगता है कि लोग उसकी तरफ ध्यान दे। एंड लास्ट में होता क्या है कि वो चीजें उसी के लिए उसी पर भारी पड़ जाता है, अच्छा करने के चक्कर में गलत हो जाता है। तो आपको देखना है कि क्या सही है, क्या गलत है, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, क्या करने से आपका इंप्रेशन लूज हो सकता है, तो आपको ये चीजें ध्यान रखना है। ओके, तो अभी तक मैंने जितने भी पॉइंट्स से बात की है, मैंने पांच पॉइंट से बात की है, इन पॉइंट का यूज कीजिए, आप लोगों से हटकर दिखेंगे। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक को लेकर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।